अगला प्रैक्टिस सेट नंबर तीसरा है। पहला प्रश्न है कि कहाँ की रानी अवंती बाई लोधी ने अंग्रेजों के खिलाफ चार हजार की सेना खड़ी की और नेतृत्व किया, जिन्होंने उसके राज्य के प्रशासन को अधिकार में ले लिया था? तो रानी अवंती बाई, यहाँ पर आपका राइट आंसर बन जाएगा। कहाँ की थी? रामगढ़ की। ऑप्शन सी सही जवाब होगा। तो रामगढ़ की रानी अवंतीबाई लोधी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में प्रथम महिला शहीद वीरांगना थी। कौन? रानी अवंतीबाई। अगला प्रश्न है कि स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए गांधी जी ने किन नीतियों की वकालत की थी? स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए गांधी जी ने किन नीतियों की वकालत की थी? राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन ए, हिंसा का प्रयोग किए बिना भेदभाव के खिलाफ लड़ना। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किसे शेर ए बलिया के नाम से जाना जाता है? शेर ए बलिया के नाम से। राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, चित्तू पांडे। तो चित्तू पांडे को भारत की स्वतंत्रता सेनानी के रूप में जाना जाता है और इन्हें शेर ए बलिया के नाम से जाना जाता है। वर्ष 1942, कब? 1942 में जब भारत छोड़ो आंदोलन रहा है तो उस आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका इन्होंने निभाई थी और 1942 में उन्होंने एक समांतर सरकार, समांतर सरकार, समांतर सरकार की जो घोषणा की थी वह बलिया से। तो चित्तू पांडे को शेर बलिया के नाम से क्या जाना जाता है। तो यूपी स्पेशल भी है आपका। आगे, दिल्ली में कुतुब मीनार दुनिया का सबसे ऊंचा ईंट का बना मीनार है। इनमें से कौन से राजा ने इसके निर्माण में योगदान नहीं दिया है? यहाँ पर राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन सी, अलाउद्दीन खिलजी ने कोई भी योगदान नहीं दिया है। तो गुलाम वंश के संस्थापक कौन? कुतुबुद्दीन ऐबक। गुलाम वंश के संस्थापक कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार की नींव रखी थी। इसके अलावा इल्तुतमिश हैं, इन्होंने इसकी जो तीसरी जो मंजिल है उसको बनवाया था। वहीं पर फिरोज शाह तुगलक की बात की जाए तो फिरोज शाह तुगलक ने इसकी पांचवी, पांचवी और अंतिम जो है मंजिल बनवाई थी। तो सभी का योगदान है अलाउद्दीन खिलजी को छोड़कर। ऑप्शन सी सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि ब्रिटिश संसद के किस अधिनियम के अंतर्गत प्रांतों में जिम्मेदार सरकार का प्रावधान किया गया था? राइट आंसर बन जाएगा 1935 का अधिनियम। तो भारत सरकार अधिनियम 1935 का है। 1909 का मार्ले मिंटो सुधार, 1919 का मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार है और अठारह सौ बानवे अधिनियम को भारत परिषद अधिनियम के नाम से भारत सरकार अधिनियम 1935 का जो अधिनियम है, इस अधिनियम के अंतर्गत प्रांतों में जिम्मेदार सरकार का प्रावधान किया गया था। और 1935 की खास बात यह है कि जो प्रांतों में द्वैध शासन हुआ करता था तो प्रांतों में द्वैध शासन को समाप्त कर प्रांतों में द्वैध शासन जो है वो समाप्त कर दिया गया और केंद्र में जो है द्वैध शासन लागू किया गया केंद्र में। तो केंद्र में द्वैध अगर पूछा जाता है कि प्रांतों में द्वैध शासन समाप्त कर केंद्र में द्वैध शासन किस अधिनियम के अंतर्गत लागू किया गया, तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत। राइट आंसर यहाँ पर आपका ऑप्शन सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस उपनिषद में, क्या है प्रश्न, किस उपनिषद में, निम्नलिखित में से किस उपनिषद में वसुधैव कुटुंबकम, आपने कई बार सुना वसुधैव कुटुंबकम शब्द का जो उल्लेख किया गया है वह किस उपनिषद में? तो उपनिषदों की जो संख्या है वह कितनी है? 108 उपनिषद हैं। तो वसुधैव कुटुंबकम शब्द का जो अर्थ होता है वो होता है धरती ही परिवार, ठीक है, धरती ही परिवार है। तो धरती ही क्या है? परिवार है। और वसुधैव कुटुंबकम शब्द का जो उल्लेख किया गया है वह महा उपनिषद में। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर बन जाएगा। बृहदारण्यक उपनिषद दे रखा है, यह सबसे बड़ा उपनिषद है, 108 उपनिषदों में सबसे बड़ा है। सबसे छोटा कौन सा है दोस्त? तो सबसे जो छोटा छोटा उपनिषद है वो मांडूक उपनिषद है। कौन सा है? मांडूक, मांडूक उपनिषद, मांडूक उपनिषद, ठीक है। मांडूक उपनिषद जो है वो सबसे छोटा है। सबसे बड़ा कौन सा है? तो बृहदारण्यक उपनिषद है। वसुधैव कुटुंबकम शब्द का उल्लेख किस उपनिषद में है? महा उपनिषद में। अगला है कि माना जाता है कि गौतम यानी सिद्धार्थ ने अंतिम ज्ञान प्राप्ति के लिए बोध गया जाने से पहले छः साल तक किस स्थान पर शुद्ध चित्त से ध्यान किया था? तो वह स्थान कौन सा है? वह स्थान है प्रागबोधि। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब बनेगा। तो गौतम बुद्ध ने चौदह साल राजगीर और नालंदा में बिताए थे। गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व वैशाख पूर्णिमा के दिन कपिलवस्तु राज्य के लुम्बिनी गांव में हुआ था, लुम्बिनी गांव में। इसके अलावा यहाँ पर इतखोरी दिया है, तो इतखोरी एक जगह है झारखंड राज्य की है और यहाँ पर जो है गौतम बुद्ध ने कुछ समय के लिए यहाँ पर रुके हुए थे। प्रागबोधि में जो है वो छः साल तक जो है शुद्ध चित्त से ध्यान किया बोध गया जाने से पहले, और कपिल वस्तु राज्य का जो लुम्बिनी गांव है वहाँ पर जो है इन्होंने जन्म लिया था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व वैशाख पूर्णिमा के दिन। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि चीनी यात्री कौन इतसिंह? चीनी यात्री इतसिंह तीन वर्ष ठहर कर संस्कृत सीखा था। कहाँ सीखा था? कहाँ ठहर कर तीन वर्ष ठहरा था? वहाँ ठहर कर संस्कृत सीखा था। कौन? चीनी यात्री इतसिंह। राइट आंसर बन जाएगा ताम्रलिप्ति में। कहाँ पर? ताम्रलिप्ति में ठहर कर इसने जो है संस्कृत सीखा था, तीन वर्ष ठहरा था। तो इतसिंह जो है वो चीनी बौद्ध यात्री था और इतसिंह जो है ये जो भारत आया था ये किस रास्ते से सुमात्रा तथा श्रीलंका होते हुए ताम्रलिप्त पहुंचा था। यहाँ इन्होंने तीन वर्ष रहकर संस्कृत विषय का अध्ययन किया और सातवीं शताब्दी के अंत में भारत आया था।
अगला प्रश्न है कि भारत में वंदे मातरम नामक पत्रिका की स्थापना किसने की थी? वंदे मातरम नामक पत्रिका की स्थापना किसने की थी? राइट आंसर यहाँ पर बन जाएगा। रचना तो बंकिम चंद्र चटर्जी ने की थी और वंदे मातरम नामक पत्रिका पत्रिका जो है ये आप निकालने वाले जो थे किस संस्थापना वह थे बिपिन चंद्र पाल। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर बन जाएगा। तो बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा रचित वंदे मातरम गीत से प्रभावित होकर बिपिन चंद्र पाल ने एक पत्रिका का प्रकाशन शुरू किया जिसका नाम उन्होंने वंदे मातरम रखा था। वंदे मातरम पत्र का संपादन किसने किया था? तो की जो संस्थापना अरविंद बिपिन चंद्र पाल और जबकि संपादन जो किया था वह अरविंदो घोष ने। आगे बढ़ते हैं। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही तौर अगला प्रश्न निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही तौर पर सुमेलित यानी कौन सा सही है? बेसिकली मुगल शासक दे रखे हैं और उनके शासन काल के दौरान भारत आने वाले विदेशी यात्री दे रखे हैं और मिलान करना है। कौन सा सही मिलान है? पहला दिया हुआ है शाहजहां, और शाहजहां के शासनकाल में विलियम हॉकिंस को बताया जा रहा है, जबकि जो विलियम हॉकिंस था वह शाहजहां के शासनकाल में नहीं आया था। शाहजहां के शासनकाल में आने वाला पीटर मुंडी था। कौन था? पीटर मुंडी। पीटर मुंडी, इसलिए गलत हो गया। इसके अलावा जहांगीर के शासनकाल में ह्वेनसांग को बताया गया है, तो ये भी आपका गलत है, क्योंकि ह्वेनसांग नहीं, जबकि आने वाला जो था जहांगीर की शासनकाल में वो था sir Thomas Roe. Thomas Roe और कैप्टन हॉकिंस, कैप्टन हॉकिंस। मनुची को औरंगजेब के शासनकाल के टाइम पर बताया जा रहा है, बिल्कुल यह सही है। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। सर थॉमस रो, तो सर थॉमस रो जहांगीर की शासनकाल में आया था, ये भी आपका गलत हो गया। तो मनुची जो था वो औरंगजेब के साथ साथ शाहजहां की शासनकाल में आने वाला रहा है, और अकबर के शासनकाल में जो आया था वह था सर थॉमस स्टेफेंस। तो इसलिए सी ही यहाँ पर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है आपका ज्योग्राफी से कि रेडक्लिफ रेखा निम्नलिखित में से किसके साथ भारत की सीमा का सीमांकन करती है? तो रेडक्लिफ यहाँ पर राइट आंसर बनेगा पाकिस्तान के साथ, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। भारत और चीन के बीच कौन सी है? तो मैक मोहन रेखा है, अंतर्राष्ट्रीय मैक मोहन। आगे बढ़ते हैं। अगला है केन नदी मध्य भारत की बुंदेलखंड क्षेत्र की प्रमुख नदियों में से एक है।
केन नदी मध्य भारत के बुंदेलखंड क्षेत्र की प्रमुख नदियों में से एक है, जो दो जो दो राज्यों that is Madhya Pradesh और किस राज्य से होकर बहती है? कौन सी नदी? केन नदी। तो केन नदी मध्य भारत के बुंदेलखंड क्षेत्र की प्रमुख नदियों में से एक है, जो दो राज्यों that is Madhya Pradesh और उत्तर प्रदेश, यूपी, तो उत्तर प्रदेश से होकर बहती है, मध्य और उत्तर प्रदेश। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। तेरह नंबर प्रश्न है कि उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नहीं है? उष्णकटिबंधीय जो सदाबहार वन है उसकी विशेषता कौन सा नहीं है, यहाँ पर बताना है। पहला दिया है कि इन वनों में पेड़ों की जो ऊंचाई है वह साठ मीटर या इससे अधिक होती है। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में जो वृक्ष होते हैं उनकी जो ऊंचाई है वो साठ मीटर या उससे अधिक होती है। यह कथन आपका सत्य है। अगला है कि जो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन है ना, इसमें जो वर्ष में लगभग सौ सेंटीमीटर वर्षा होती है, तो यहाँ पर जो वर्षा उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, यहाँ दो सौ सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है, दो सौ सेंटीमीटर से भी अधिक, ठीक है, अधिक होती है दो सौ सेंटीमीटर। यहाँ बता रहे हैं लगभग सौ, तो ये हो गया आपका गलत। ये वन अच्छी तरह से स्तरीकृत होते हैं, ये बिल्कुल सही है। ये उष्ण और आर्द्र क्षेत्र में पाए जाने वाले वन होते हैं उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। तो यहाँ पर ये सभी की सभी बातें बिल्कुल सत्य हैं, बी को छोड़कर, तो बी आपका राइट आंसर बन जाएगा, क्योंकि सौ नहीं दो सौ सेंटीमीटर से अधिक बरसात होती है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस नाम से लघु हिमालय शिवालिक के बीच स्थित घाटियों को जाना जाता है? किस नाम से लघु हिमालय शिवालिक के बीच स्थित घाटियों को जाना जाता है? तो लघु लघु हिमालय शिवालिक के बीच स्थित घाटियों को किस नाम से जाना जाता है? राइट आंसर बन जाएगा दून घाटी। ऑप्शन इस सही जवाब बन जाएगा दून नाम से, ठीक है। अगला प्रश्न नंबर पंद्रह है कि 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में महिला लिंगानुपात सबसे कम है? तो किस राज्य में फीमेल जो सेक्स रेशियो है वह सबसे कम है? तो इन चारों ऑप्शन में सबसे कम जो आप देखेंगे तो वो हरियाणा, ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर बन जाएगा। हरियाणा का जो लिंगानुपात है वह एट सेवन नाइन है, 2011 की जनगणना के अनुसार है। आठ सौ उन्यासी महिलाएं हैं एक हज़ार पुरुषों पर। वहीं पर सिक्किम की बात की जाए तो आठ सौ नब्बे महिलाएं एक हज़ार पुरुषों पर। पंजाब की अगर बात करोगे तो आठ सौ पंचानबे है। वहीं पर अपने यूपी की अगर बात करोगे तो नौ सौ बारह है फीमेल सेक्स रेशियो, ठीक है। तो ये महिला लिंगानुपात पूछा जाए या लिंगानुपात सेक्स रेशियो जो है नौ सौ बारह। आगे बढ़ते हैं। अगला है कि रिजर्व बैंक के नोट निगमन, रिजर्व बैंक के नोट निगमन विभाग के पास हर समय कम से कम कितने मूल्य का स्वर्ण कोष में रहना चाहिए? कम से कम कितने मूल्य का स्वर्ण कोष में रहना चाहिए? रिजर्व बैंक के नोट निगमन विभाग के पास हर समय कम से कम कितने रुपए का स्वर्ण कोष रहना चाहिए? तो कितने रूप मूल्य का जो है वो स्वर्ण जो है कोष में रहना चाहिए? यहाँ पर राइट आंसर आपका बन जाएगा न्यूनतम जो राशि 115 करोड़ रुपए। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब बन जाएगा। अगला प्रश्न नंबर सत्रह है कि निम्नलिखित में से कौन भारत में सहकारी कृषि के विचार का समर्थक नहीं था? सहकारी कृषि के विचार का समर्थक कौन नहीं था निम्न में से? राइट आंसर यहाँ पर बन जाएगा चौधरी चरण सिंह, ऑप्शन सी सही जवाब होगा। बाकी जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, अबुल कलाम आजाद, ये सभी जो है सहकारी कृषि के विचार का समर्थक थे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से क्या भारत में नीली क्रांति से संबंधित है? नीली क्रांति का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? बागबानी, पुष्प कृषि, मत्स्य पालन या रेशम उत्पादन। तो भारत में महत्वपूर्ण कृषि क्रांतियों की सूची दे रखी है। यहाँ पर नीली क्रांति पूछा गया है, तो नीली क्रांति का संबंध जो होता है वह मछली उत्पादन से, यानी मत्स्य पालन। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अगला है, भारत में आठ कोर सेक्टर में किसे शामिल नहीं किया गया है? तो भारत के आठ कोर सेक्टर हैं, उनमें से जो शामिल नहीं है इनमें से, तो आठ कोर जो सेक्टर हैं कौन कौन से हैं? तो नंबर एक होगा आपका कोयला, दूसरा है उर्वरक, तीसरा है विद्युत, रसायन यहाँ पर दिया जो ये नहीं होगा, तो राइट आंसर ऑप्शन डी सही जवाब बन जाएगा। इसके अलावा चौथा जो होगा वह रिफाइनरी है, रिफाइनरी, ठीक है। चौथा जो कोर सेक्टर हो जाएगा रिफाइनरी। पांचवा जो कोर सेक्टर होगा स्टील, स्टील हो जाएगा। छठा जो होगा वह हो जाएगा कच्चा तेल, कच्चा तेल। और सातवां जो होगा वह प्राकृतिक गैस होगा, प्राकृतिक गैस। आठवां जो सेक्टर कोर है वह हो जाएगा सीमेंट, सीमेंट, ठीक है। तो आठ कोर सेक्टर है, कोयला, विद्युत, उर्वरक, रिफाइनरी, स्टील, कच्चा तेल, प्राकृतिक गैस और सीमेंट। उनमें से कौन सा नहीं है? तो यह रसायन नहीं है। ऑप्शन डी राइट आंसर बनेगा। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी आर्थिक गतिविधियां प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आती हैं? तो प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। प्राथमिक सेक्टर के अंतर्गत एग्रीकल्चर, तो यहाँ पर आपका मत्स्य, डेयरी, कृषि, तो मत्स्य पालन हो, कुक्कुट पालन हो, डेयरी है, कृषि है, सभी आएंगे आपके प्राइमरी सेक्टर में आते हैं। ऑप्शन यहाँ पर सी राइट आंसर बन जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत ने समवर्ती सूची की संकल्पना जो उद्धृत की है, भारत ने समवर्ती सूची की संकल्पना जो उद्धृत की है वह किस संविधान से है? यहाँ पर आपका राइट आंसर बन जाएगा ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। ऑप्शन सी सही जवाब होगा। तो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से समवर्ती सूची का प्रावधान लिया गया है। साथ ही साथ जो संसद की ज्वाइंट सेशन है, यानी संयुक्त जो बैठक है आर्टिकल 108 की, वो भी ऑस्ट्रेलिया के संविधान से प्रेरित है। यूएसए के संविधान से बेसिकली जो है लिए गए हैं, जो अक्सर पूछे जाते सिलेबस के हिसाब से आपके मूल अधिकार है और जुडिशियल रिव्यू यानी न्यायिक पुनरावलोकन है।
इसके अलावा यूएसएसआर यानी पूर्व सोवियत संघ से आपकी मूल कर्तव्य लिए गए हैं। प्रस्तावना में जो आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक तीन प्रकार के न्याय है वो भी यूएसएसआर के संविधान से लिए गए हैं। यहाँ पर स्विट्जरलैंड दिया गया है, स्विट्जरलैंड से कोई भी लिया नहीं गया आपके संविधान में, कोई भी प्रावधान नहीं है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी। आगे बढ़ते हैं। अगला है भारतीय संसद जो बनती है, तो भारतीय संसद के तीन अंग हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर डी सही जवाब बनेगा। अगला है सूची वन और सूची टू को सम्मिलित करना है और नीचे दिए गए कोड का आपको आंसर देना है। संवैधानिक संशोधन, तो संविधान संशोधन आर्टिकल तीन सौ अड़सठ है। फाइनेंस कमीशन इन वित्त आयोग का आर्टिकल दो सौ अस्सी है। वहीं पर अखिल भारतीय सेवाएं तीन सौ बारह है और वित्तीय जो सेवा आपात है वह तीन सौ साठ है। आप मिलान कर लो, अब एक यहाँ पर फोर होगा। अब एक ही आपका यदि आपका काम मिल जा रहा एक ही, तब भी आप एलिमिनेट कर ले गए, यानी बी आपका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, बाकी आप देख पा रहे हैं बी का थ्री है और सी का वन है, डी का टू है। राइट आंसर ऑप्शन बी। अगर संविधान संशोधन ही तीन सौ अड़सठ पकड़ ले गए तब भी आपका एलिमिनेट हो जाएगा यहाँ पर सब। आगे बढ़ते अगला प्रश्न दिया है कि भारत के जो नियंत्रक एवं लेखा महापरीक्षक है, तो भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो बेसिकली जो सीएजी की बात की गई है, सीएजी की आर्टिकल कौन सा है, 148। तो इनकी जो नियुक्ति है वो राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, बात बिल्कुल सही है। इनका जो वेतन है वो सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश हैं उनकी समान होता है। सेवानिवृत्ति के पश्चात वह अन्य सरकारी सेवा के अयोग्य हो जाते हैं, यह भी सही है। उनको अगर उनके पद से हटाना है तो आप उसी रीति उसी तरीके से हटा सकते हो जैसे कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जाता है। तो राष्ट्रपति पद राष्ट्रपति तो नियुक्ति करते हैं लेकिन हटा नहीं सकते। हटाने का जो तरीका है, रीति है, वह सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को जैसे हटाया जाता है उसी तरह। तो यह कथन आपका गलत है, ऑप्शन डी सही जवाब बन जाएगा। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय सतर्कता आयोग निम्नलिखित में से किस एक समिति की सिफारिश पर गठित किया गया था? केंद्रीय सतर्कता आयोग किस समिति की सिफारिश पर गठित किया गया था? राइट आंसर यहाँ पर बन जाएगा संथानम समिति। ऑप्शन यहाँ पर आपका सही जवाब होगा। तो वर्ष उन्नीस सौ बासठ में गठित संथानम समिति की सिफारिश पर रहा है और केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ में की गई। अगला प्रश्न साइंस का है कि धारा का जो एसआई मात्रक है वह क्या होता है? तो धारा का एसआई मात्रक एम्पियर होता है। तो धारा यानी आवेश के प्रवाह की दर की, आवेश की जो प्रवाह की दर है उसी को क्या है, वैद्युत धारा कहते हैं। ओम दे रखा है तो ओम आप जानते हो प्रतिरोध का मात्रक होता है ओम। वहीं पर वोल्ट है तो विभवांतर का मात्रक होता है वोल्ट। और धारिता की जो इकाई है वह फैराडे होती है, फैरड।
फैरड। अगला प्रश्न है जल विद्युत विस्थापन। जल क्या लिखा है? जल जल बल विस्थापन जो होता है तो बल द्वारा किए गए कार्य को ऋणात्मक माना जाता है। तो जब बल लगने पर किसी पिंड अथवा वस्तु का जो विस्थापन है वह बल की विपरीत दिशा में हो तो बल द्वारा किए गए कार्य को ऋणात्मक माना जाता है। और यहाँ पर आपका राइट आंसर ऑप्शन डी बन जाएगा। तो कैल्शियम ऑक्साइड है बिना बुझे चूने का रासायनिक नाम, और इसका जो रासायनिक सूत्र है वह होता है C A O, calcium oxide. Calcium oxide के निर्माण के लिए कैल्शियम कार्बोनेट का उपयोग किया जाता है। यह एक गंधहीन सफ़ेद ठोस के रूप में पाया जाने वाला पदार्थ है। इसका उपयोग एक सुखाने वाले एजेंट के रूप में किया जाता है। अगला है कि किसको समुद्र जल के वाष्पन द्वारा प्राप्त किया जा सकता है? समुद्र जल के वाष्पन से, तो सिंपल सी बात, नमक होगा। ऑप्शन यहाँ पर सी राइट आंसर बन जाएगा। अगला है कि निम्न में से कौन सा घटक पत्तियों को हरा रंग प्रदान करता है? तो क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण पत्तियों का रंग हरा होता है और क्लोरोफिल एक जटिल रासायनिक यौगिक है। ऑप्शन यहाँ पर डी राइट आंसर है। आगे मैथ रीजनिंग वाले प्रश्न आप पीडीएफ से कीजिएगा। यहाँ पर जीके जीएस हिंदी को करा रहे हैं, जैसा कि आपने प्रीवियस सेट में देखे हैं। अगला है कि जिसकी कोई उपमा ना दी जा सके, हिंदी का है, जिसकी कोई उपमा ना दी जा सके उसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो जिस जिसकी कोई उपमा ना दी जा सके वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या बनता है? राइट आंसर बनेगा अनुपम। ऑप्शन ए सही जवाब है दोस्त। अल्पज्ञ दिया है, अल्पज्ञ मतलब कि जो बहुत कम जानता हो अल्पज्ञ होगा। वहीं पर जो किसी विषय का ज्ञान रखता हो वह ज्ञानी हो जाएगा। अनुयायी कौन होगा? तो जो किसी का अनुसरण करता हो, तो जो किसी का अनुसरण करता हो वो अनुयायी होगा। तो पर राइट आंसर ऑप्शन ए। अगला प्रश्न हिंदी का है कि इस विद्यालय में दाखिला मिलना टेढ़ी खीर है। रेखांकित मुहावरे का सही अर्थ बताना है। टेढ़ी खीर, तो टेढ़ी खीर यानी कठिन कार्य होना है। ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट आंसर बन जाएगा। अगला आपका है कि शब्द युग्म दिए गए हैं, सही अर्थ भेद का चयन करना है। अंबुज और अंबुद, सरोज जलज नीरज अंबुज अरविंद। तो अंबुज जो है वो कमल है। अंबुज क्या दोस्त? कमल का पर्यायवाची। वहीं पर अंबुद का अर्थ क्या है? तो द बादल, ठीक है, बादल होगा। ये क्या होगा दोस्त? बादल। तो कमल बादल, ऑप्शन यहाँ पर आपका ए राइट आंसर बन जाएगा। अगला प्रश्न है अन्वेषण का शुद्ध संधि विच्छेद करना है। अन्वेषण, अन्वेषण का सही शुद्ध विच्छेद आपको बताना है। अन्वेषण, तो अन्वेषण यानी अनु प्लस एषण। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर बन जाएगा। अनु प्लस एषण, यण संधि होगी, ठीक है, यण संधि। आगे बढ़ते हैं, ऋजु का आपको विलोम बताना है। ऋजु का विलोम क्या होगा? वक्र होता है। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर बन जाएगा।
सीधा तो सीधा का विलोम जो है आप जानते हो उल्टा होता है, सरल का विलोम कठिन होता है। ठीक है, त्रिकोण दिया है तो तीन कोण है तो षटकोण हो जाएगा, त्रिकोण का षटकोण होगा। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है इक्यावन। सत्रह अगस्त 2023 को भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कोलकाता में प्रोजेक्ट सेवनटीन ए के तहत निर्मित कौन सा जहाज लॉन्च किया है? राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन ए विंध्यगिरि। हाल ही में किस संस्था ने स्थानीय प्रकाशकों की सहायता के लिए भारतीय भाषा कार्यक्रम का शुभारंभ किया है? किस संस्था ने स्थानीय प्रकाशकों की सहायता के लिए भारतीय भाषा कार्यक्रम का शुभारंभ किया? दैट इज़ गूगल ने। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है कि विश्व विश्व योग दिवस का कौन सा संस्करण 21 जून 2023 को आयोजित हुआ है? तो 21 जून को विश्व योगा दिवस मनाया गया 2023 में। कौन सा संस्करण रहा है जिसकी थीम थी योगा फॉर वसुधैव कुटुंबकम? योगा फॉर वसुधैव कुटुंबकम 21 जून का थीम रहा है। ये कौन सा संस्करण रहा है? सातवां, आठवां, नौवां, दसवां। यहाँ पर आपका राइट आंसर बन जाएगा यह नौवां संस्करण था। ऑप्शन सी राइट आंसर है। अगला प्रश्न है कि भारत की फुटबॉल टीम ने इंटरकॉन्टिनेंटल कप 2023 का खिताब फाइनल में किस देश की टीम को पराजित करके जीता है? यहाँ पर आपका सही जवाब बनेगा लेबनान, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न नंबर पचपन है कि किन दो देशों की वायुसेना के मध्य वीर गार्जियन 2023 नामक द्विपक्षीय हवाई अभ्यास का आयोजन हुआ है? वीर गार्जियन तेईस। राइट आंसर यहाँ पर बन जाएगा भारत और जापान, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न नंबर है 56, रानीपुर टाइगर रिजर्व जिसे हाल ही में भारत का तिरपनवां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है, किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन यहाँ पर आपका बी उत्तर प्रदेश होगा। अगला प्रश्न नंबर सत्तावन है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता में जी ट्वेंटी एम्पावर शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ? राइट आंसर यहाँ पर बन जाएगा गुजरात, ऑप्शन सी। अगला है कि हाल ही में मुश्क बुज्जी चावल तथा राजौरी चिकरी लकड़ी शिल्प को भौगोलिक संकेतक प्रदान किया गया है, इनका संबंध किस राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश से है? मुश्क बुज्जी चावल राजौरी चिकरी लकड़ी किस राज्य की है जिसको जीआई टैग दिया गया है? राइट आंसर यहाँ पर बन जाएगा जम्मू कश्मीर, ऑप्शन ए सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि भारत के गृह मंत्री अमित शाह ने किस स्थान पर ग्रामीण क्षेत्रों के समग्र विकास के लिए वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम का शुभारंभ किया है? वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम का शुभारंभ, तो यह किबिथू अरुणाचल प्रदेश है। किबिथू आप पढ़ रहे होंगे जियोग्राफी, सबसे जो है आपका पूर्वोत्तर, यानी जो सबके आपका वो पूर्वी जो बिंदु है सबसे, वो किबिथू अरुणाचल प्रदेश ही है अपने भारत का सबसे पूर्वी रीजन, ठीक है।
तो ये अरुणाचल प्रदेश ही है किबिथू का। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न नंबर है सिक्सटी। तो दस प्रश्न आपके एग्जाम में आने हैं करंट अफेयर से। भारत सरकार के थिंक टैंक नीति आयोग के वर्तमान में सीईओ कौन है? तो नीति आयोग भारत सरकार का थिंक टैंक है और नीति आयोग वर्तमान में कौन है? तो V V R Subrahmanyam. Option B right answer बनेगा। तो कौन है? We we are Subrahmanyam. ये फरवरी में आए हैं, है ना, लगभग पच्चीस फरवरी को ज्वाइनिंग की। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है चौक पूरना, है ना। अब आपका सामान्य जागरूकता का है दस प्रश्न जो आने हैं। तो चौक पूरना भारत की किस क्षेत्र की लोक कला है? ये लोक कला बेसिकली ये चौक पूरना जो होता है ये चावल व जो आटे का जो प्रयोग करके जो है दीवार या फर्श को जो है विभिन्न डिजाइनों से सजाया जाता है। इस लोक कला शैली को विभिन्न राज्यों में अलग अलग नामों से जानते हैं। तो चौक पूरना या यूपी में नाम से जानते हैं यूपी के वाले, तो ऑप्शन यहाँ पर आपका ये राइट आंसर बन जाएगा। वहीं पर मध्य प्रदेश में चौक पूरना को अन्य नाम से, यानी चावल व आटे का प्रयोग करके जो दीवार व फर्श को विभिन्न डिजाइनों से सजाते हैं। यूपी में चौक पूर्णा के नाम से, एमपी में जो है जानते हैं किस नाम से, एमपी में है सतिया के नाम से, सतिया के नाम से जानते हैं, सतिया, ठीक है। बिहार की बात की जाए तो बिहार में अरिपन के नाम से जानते हैं, अरिपन के नाम से। तो अलग अलग नाम है। उड़ीसा में छोटी व मरुजा, महाराष्ट्र में रंगोली के नाम से, है ना। इसके अलावा उत्तराखंड में आपना या ऐपबा के नाम से, के केरल में जो है इसी को कोलम नाम से जानते हैं। तो चौक पूर्णा यूपी में नाम से जानते हैं। आगे, संसद के दो क्रमिक सत्रों के बीच अधिकतम कितना अंतराल होता है? तो संसद के दो सत्रों के बीच जो अधिकतम अंतर वो छः महीने से ज़्यादा नहीं। तो सिक्स माह, ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, हाफलोंग हिल स्टेशन किस भारतीय राज्य में है? कौन सा Haflong hill station? Haflong hill station Bharat की असम राज्य का एकमात्र हिल स्टेशन है। ऑप्शन डी राइट आंसर बन जाएगा। अगला है कि वर्मा की जो मुद्रा है वो क्या है? वर्मा, तो वर्मा पुराना नाम है, नया नाम आप जानते हो म्यांमार। तो म्यांमार की मुद्रा पूछा गया है बेसिकली, और यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या बनेगा? तो वर्मा की जो मुद्रा होगी वह होगी कौन सी? क्या? तो ऑप्शन यहाँ पर आपका ये राइट आंसर है। अगला है, खजुराहो भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? कौन सा खजुराहो? खजुराहो भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर होगा मध्य प्रदेश। अगला है आपका विंग्स ऑफ फायर किस भारतीय वैज्ञानिक की प्रसिद्ध आत्मकथा है? Wings of fire, right answer यहाँ पर बन जाएगा एपीजे अब्दुल कलाम, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है कि यूनाइटेड नेशन पर्यावरणीय गतिविधियों का समन्वयन करने वाला अंतर्राष्ट्रीय संगठन कौन सा है?
यहाँ पर आपका सही जवाब बन जाएगा यूएनईपी, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम है, United Nation Environment Programme, option D सही जवाब है। अगला है कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस हर साल कब मनाते हो? तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस हर साल 25 जनवरी, ऑप्शन बी सही जवाब है। अगला है किस देश को उगते सूरज की भूमि, उगते सूरज की भूमि के रूप में जाना जाता है? उगते सूरज की भूमि के रूप में, यहाँ पर आपका राइट आंसर ऑप्शन सी जापान। तो जापान देश को उगते सूरज की भूमि के नाम से जाना जाता है। जापान को उगते सूरज की भूमि इसलिए कहा जाता है क्योंकि जापान में सूर्योदय सबसे पहले होता है। और जापान का जो राष्ट्रीय ध्वज है उसको अंग्रेजी में कहा जाता है उगता सूरज का झंडा, ठीक है, यानी the rising sun flag. Japan की मुद्रा क्या है? तो जापान का मुद्रा जो है वो जापानी एन है, जापानी एन है। राजधानी आप जानते हो टोक्यो है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है भारत सरकार द्वारा प्रस्तुत किया जाने वाला सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा है? भारत सरकार द्वारा प्रस्तुत किया जाने वाला सर्वोच्च नागरिक निम्न में से कौन सा होगा? तो सिंपल सी बात भारत रत्न होगा। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी राइट आंसर बन जाएगा। भारत रत्न की शुरुआत जो है कब हुई थी? वर्ष उन्नीस सौ चौवन में। कब? उन्नीस सौ चौवन में। भारत रत्न पुरस्कार जो है छह क्षेत्रों दैट इज़ कला, साहित्य, विज्ञान, राजनीति, खेल तथा सेवा में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए दिया जाता है। प्रथम भारत रत्न देश के जो है वो दूसरे राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को वर्ष उन्नीस सौ चौवन में क्या है प्रदान किया गया था। तो इस तरह आपने जीके जीएस हिंदी का पूरा का पूरा कंप्लीट कर लिया। बाकी Hindi reasoning, math, table, graph तालिका आप जो गद्यांश से पूरा आपका पीडीएफ मिल जाएगा, आप लोग अच्छे से कवर कीजिए। Thanks for watching.